Hello dear students, how are you? I hope you all are well. Now let's start your fifth chapter, okay? And your chapter name is soil, okay? और इसका मतलब होता है मिट्टी। तो आइए सबसे पहले हम लोग जान लें कि इस चैप्टर में हम लोग किन किन चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, ओके? तो you you will learn about formation of soil, यानी कि सॉइल की फॉर्मेशन कैसे होती है, सॉइल बनता कैसे है उसके बारे में। सेकेंड पढ़ेंगे हम लोग सॉइल के रचना के बारे में, है ना, कंपोजिशन ऑफ सॉइल। उसके बाद से यहाँ पे टाइप्स ऑफ सॉइल, है ना, जो है सॉइल के प्रकार कितने होते हैं उनके बारे में। नेक्स्ट उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सॉइल प्रोफाइल, यानी कि सॉइल की जो रूपरेखा होता है, रेखा चित्र होता है, उसको जो है हम लोग जानेंगे। सॉइल इरोजन, मिट्टी का कटाव, सॉइल कंजर्वेशन और जो है सॉइल के संरक्षण के बारे में जो है हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो ये टॉपिक है जो आप लोग को इस सॉइल यानी कि मिट्टी इस चैप्टर में हमें डिस्कस करना है। तो स्टार्ट करते हैं आपका चैप्टर। तो look for the following words related to soil in the word maze below. यहाँ पे कह रहा है कि जो वर्ड मेज यहाँ नीचे दिया गया है ना, यहाँ पे पूरा वर्ड मेज दिया गया है वेदरिंग करके, सिल्ट करके, आपको इसमें जो है उसे ढूंढना है। तो आइए एक दो मैं भी करके दिखा देती हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है सैंड है, इसी तरीके से यहाँ नीचे जाए हो जाएगा वेदरिंग, ये सारी चीज़ें ना, यहाँ पे क्ले है, सिल्ट है। तो इस तरीके से जो जो यहाँ पे आपके बॉक्स में दिया गया है ना, उसको आप जो है सर्च करके और इस तरह से इंसर्कल करिएगा। चलते हैं हम लोग आपके नेक्स्ट पेज पे, और नेक्स्ट पेज का जो यहाँ पे फर्स्ट टॉपिक है वो है आपका फॉर्मेशन ऑफ सॉइल, है ना, कैसे जो है सॉइल की फॉर्मेशन हुई उसके बारे में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Big pieces of rocks are broken down by wind and water into smaller pieces till we get a fine powder. यहाँ पे कह रहा है कि जो बड़े बड़े रॉक्स के पीसेज होते हैं वो क्या होते हैं, धीरे धीरे हवा, पानी, गर्मी, इन सारी चीज़ों के मदद से वो टूटने लगते हैं, और वो तब तक टूटते हैं जब तक जो है उनका एक फाइन पाउडर न बन जाए, तब तक वो क्या होते हैं, टूटते रहते हैं। और ये प्रक्रिया जो है, this process is called weathering, और इस प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं वेदरिंग। और ये वेदरिंग का मतलब होता है हवा पानी से नष्ट होना, ठीक है ना। और यहाँ पे बॉक्स में जो है साइड में दिया गया है the process of soil formation is called pedogenesis, है ना। यहाँ पे कह रहा है कि सॉइल फॉर्मेशन जो होती है उसको यहाँ पे वेदरिंग भी कहा जाता है सबसे पहले तो जो सॉइल की फॉर्मेशन, और यहाँ पे पीडोजेनेसिस भी कहा जाता है ना। सॉइल फॉर्मेशन की जो प्रक्रिया है इसको क्या कहते हैं हम लोग, पीडोजेनेसिस, ओके। पीडोजेनेसिस का मीनिंग होता है मृदा जनक। लेकिन यहाँ पे जो है आप लोग ध्यान दीजिएगा कि कोई भी पूछे व्हाट इज़ पीडोजेनेसिस, या फिर पूछ दे आपसे कि प्रोसेस ऑफ सॉइल फॉर्मेशन को क्या कहते हैं, तो हम लोग क्या बोलेंगे, पीडोजेनेसिस, याद रखिएगा। चलते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पैरा पे, कह रहे हैं कि wherever the fine powder known as sand mixes with the remains of dead plant and animal called humus and mineral soil is formed. यहाँ पे कह रहा है कि जहाँ जिस जिस जगह पे जो भी आपका सैंड, सबसे पहले तो जो भी आपके, अ, रॉक से टूट के सैंड बना, और जहाँ जहाँ जिस जिस जगह पे ये सैंड किससे किससे मिक्स हो जाता है, तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट बात करें यहाँ पे डेड प्लांट एंड एनिमल के रिमेनिंग पार्ट से, यानी कि ये, अ, ह्यूमस से, ठीक है ना, यानी कि किससे, ह्यूमस से मिक्स हो जाए, मिनरल से मिक्स हो जाए, तो अब जो है वो क्या कहलाता है, एक सॉइल कहलाता है। केवल जो सैंड टूटा वही आपका सॉइल नहीं कहलाता, उसमें ये भी चीज़ें होने चाहिए। क्या क्या, तो डेड प्लांट एंड एनिमल और मिनरल्स होने चाहिए, यानी कि ह्यूमस और मिनरल्स आपके जो भी सॉइल में होने चाहिए, तभी जो है, सॉरी सैंड में होने चाहिए, तभी वो जो है सॉइल पूरी कहलाएगी, है ना, तब जाके हमारा सॉइल क्या हो जाएगा, फॉर्मेशन, सॉइल की फॉर्मेशन हो जाएगी। नेक्स्ट उसके बाद से पैरा में The, the soil is defined as the top layer of earth surface which consists of sand, remains of dead plant and animals and minerals with some amount of water and air in it. तो इस प्रकार से जो हमारे अर्थ का सबसे ऊपरी सतह होता है, ऊपरी सरफेस होता है, जिसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो आपका सैंड यानी कि बालू, अ, जो है आपका ह्यूमस यानी कि remains of dead plants and animal, minerals खनिज पदार्थ और उसके साथ कुछ अमाउंट वाटर का और एयर का होता है, तब जाके जो है हम लोग क्या बोलते हैं, उसको सॉइल बोलते हैं। और इस तरीके से जो है आपकी पूरी की पूरी सॉइल बनती है। नेक्स्ट पैरा में देख सकते हैं आप लोग, कह रहे हैं कि soil is very important for life on earth. यहाँ पे कह रहा है कि सॉइल जो है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है जो भी हमारा अर्थ पे लाइफ है उसको एग्जिस्ट करने के लिए, है ना। तो कह रहा है कि plants mostly grow in soil, कह रहा है कि ज़्यादातर जो हमारे प्लांट्स होते हैं वो कहाँ उगाए जाते हैं, कहाँ उगते हैं, तो आपके सॉइल में ही उगते हैं, मिट्टी में। They produce food and give out oxygen. और यहाँ पे कह रहा है कि वो क्या करते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग कि वो क्या करते हैं, भोजन तैयार करते हैं, भोजन उत्पन्न करते हैं और हमें ऑक्सीजन भी वही देते हैं, यानी कि हम लोग खाना खाते हैं तो उसी से और, और सांस भी लेते हैं तो उसी के हेल्प से, यानी कि पौधे के हेल्प से ही ये दोनों चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि which is needed by humans animal to stay alive. और हम बिल्कुल जानते हैं कि कितना जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है फूड या फिर ऑक्सीजन, चाहे वो इंसान हो या फिर जानवर हो, दोनों के लिए बहुत ही ये ज़रूरी है। Soil is also home to many insect and animals. और यहाँ पे कह रहे, कह रहा है कि केवल यही नहीं, जो सॉइल है ना हमारा वो क्या है, एक बहुत सारे कीड़ों के लिए और जानवर, जानवरों के लिए वो घर भी है, ठीक है ना, उनका घर भी है ये। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कंपोजिशन ऑफ सॉइल, है ना, सॉइल की रचना, मिट्टी की रचना। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि soil is made up of different type of soil particles. यहाँ पे कह रहे हैं कि सॉइल जो है ना हमारा अलग अलग जो है सॉइल पार्टिकल से मिलके बना हुआ है। तो यहाँ पे सब पहले हम लोग बात करेंगे सैंड। सैंड का मतलब होता है बालू, ठीक है ना। These are the largest soil particle. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा जो है सैंड है और ये सबसे जो है बड़ा जो है पार्टिकल होता है सॉइल का, ठीक है ना, याद रखिएगा। सिल्ट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कह रहा है कि these particles are smaller than sand particle but bigger than clay particle. यहाँ पे सिल्ट को दिखाया गया, कह रहा है कि ये जो है ना, ये आप देख सकते हैं, ये कह रहा है कि ये स्मॉलर होता है सैंड पार्टिकल से, लेकिन बिगर होता है किससे, क्ले पार्टिकल से। और उसके बाद से नेक्स्ट कंपोजिशन यहाँ पे कह रहा है कि क्ले, क्ले मतलब होता है जो है चिकनी, चिकनी मिट्टी, ठीक है ना। क्ले का मतलब क्या होता है, चिकनी मिट्टी। These are the smallest soil particle, ये सबसे जो है छोटा सॉइल का ये पार्टिकल्स होता है, ठीक है ना। Other than the soil also contain small stones and pebble called gravel, mineral such as iron, calcium and potassium and humus. Soil also contain some amount of air and water. और यहाँ पे कह रहा है कि इनके अलावा सैंड, सिल्ट, क्ले के अलावा सॉइल में और क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो छोटे छोटे पत्थर, कंकड़, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें होती हैं। खनिज पदार्थ होते हैं, जैसे कि खनिज पदार्थ में आपका आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम, और ह्यूमस, ह्यूमस क्या किसे कहते हैं, remains of dead plants and animals, ठीक है ना। और इसके अलावा जो है हमारी मिट्टी में पानी और हवा भी मौजूद होता है। और यहाँ पे जो यह आपका दिखाया गया है ये है आपका कौन सा मिट्टी, लोमी सॉइल दिखाया गया, लोमी सॉइल का एक पार्टिकल दिखाया गया है। और आप देख सकते हैं कैसे क्ले, सैंड और सिल्ट से मिलके आपका जो है लोमी सॉइल एक जो है सॉइल का एक पार्टिकल्स बना हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ सॉइल, है ना, मिट्टी के प्रकार। तो कह रहे हैं कि there are mainly three types of soil. मुख्यतः कितने तरह के सॉइल होते हैं, तीन तरह के, depending upon the amount of different soil particle present in it. किसके आधार पे, तो उसमें कह रहा है कि कौन सा हमारा पार्टिकल प्रेजेंट है इसके आधार पे, ज़्यादा कौन सा पार्टिकल प्रेजेंट है इसके आधार पे जो है इनका क्लासिफिकेशन वर्गीकरण किया गया है। तो सबसे तो उसके अकॉर्डिंग ये तीन तरह के होते हैं, कौन कौन से, तो these are sandy, clayey and loamy soil, है ना। यहाँ पे कह रहा है कि वो कौन कौन से हैं, तो आपका सैंडी यानी कि रेतीली मिट्टी, क्लेई यानी कि आपकी चिकनी मिट्टी, और लोमी सॉइल यानी कि चिकनी बलुई मिट्टी। तो इस तरीके से आइए जानते हैं हम लोग सैंडी सॉइल यानी रेतीली मिट्टी के बारे में। तो यहाँ पे इसके नाम से ही आप लोग को समझ में क्लियर आ गया होगा, रेतीली यानी कि इसमें कौन सा ज़्यादा होगा, तो रेत ज़्यादा होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से this soil has a greater proportion of sand particle. यहाँ पे देख सकते हैं कह रहा है कि ये जो मिट्टी है ना इसमें क्या है, सबसे ज़्यादा क्या है आपका सैंड है, सैंड है, इसीलिए इसका नाम ही रखा गया है सैंडी, सैंडी सॉइल, ठीक है ना। तो sandy soil feels rough and gritty. और यहाँ पे कह रहा है कि जो आपका सैंडी सॉइल होता है ना वो क्या होता है, बहुत ही खुरदरा और ग्रिटी यानी कि बहुत ही किरकिरा होता है, and is non sticky when wet. और जैसे हम लोग उसमें पानी मिलाते हैं, जब उसको गीला करते हैं तो वो उस समय चिपकता भी नहीं है आपस में एक दूसरे के साथ। आप लोग कभी सैंडी सॉइल मिले तो आप लोग ये करके देख सकते हैं, ये आप लोग को क्लियर हो जाएगा। It does not hold much water and drains most of it. और यहाँ पे कह रहा है कि ये जो है ना ज़्यादा वाटर ये होल्ड नहीं करता है, और जितना पानी डालते जाएंगे आप वो अंदर जो है ड्रेन्स होते जाएगा, खाली हो जाएगा ना। ये सॉरी, जैसे हम मिट्टी जो है आपका सैंडी सॉइल लेंगे, उसमें पानी आप डालोगे तो देखोगे वो बिल्कुल उसमें ज़्यादा देर तक होल्ड उसको करके जो भी आपका सैंडी सॉइल है वो नहीं रखता है, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे क्ले सॉइल। क्ले सॉइल का मतलब होता है चिकनी मिट्टी, ठीक है ना। तो कह रहा है कि this soil has a greater proportion of clay particle. इसमें क्या होता है जो है सब, इसमें कौन सी, इसका नाम है क्ले चिकनी मिट्टी, इसीलिए इसमें जो है क्या है क्ले पार्टिकल अधिक है, इसीलिए इसका नाम रखा गया है क्ले सॉइल, ठीक है ना। और यहाँ पे कह रहे हैं clay soil feels smooth when dry and lumpy and sticky when wet. और यहाँ पे कह रहा है कि क्ले सॉइल जो है उसको टच करने पे ये बहुत ही स्मूथ जो है लगता है। और यहाँ पे कह रहा है कि when dry and lumpy, जब सूखा और ढेलेदार जब ये रहता है तो बहुत ही स्मूथ इसको टच करने पे फील होता है एंड स्टिकी when wet. और जो है जब ये गीला रहता है तो ये बहुत ही चिपचिपा होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे लोमी सॉइल की। तो लोमी सॉइल का मत, नाम है बलुई, यहाँ पे बलुई चिकनी मिट्टी। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके नाम में बालू और चिकनी दोनों आ रहा है, यानी कि इसमें क्ले और जो है सैंड दोनों ही रहता है, ठीक है ना। This soil has almost the same amount of sand, clay and silt. यहाँ पे कह रहा है कि इस मिट्टी में लगभग जो है बराबर मात्रा में आपका सैंड भी होता है, क्ले भी होता है और सिल्ट भी होता है। Loamy soil is the best soil for growing plants. और लोमी सॉइल कह रहा है कि ये बहुत ही अच्छा सॉइल है पौधे उगाने के लिए। It is rich in nutrients. और ये कह रहा है कि इसमें जो है न्यूट्रिएंट की मात्रा भी बहुत ज़्यादा अधिक होती है, ह्यूमस भी अधिक होता है and allow water to pass through easily. और यहाँ पे कह रहा है कि और इसके अलावा ये जो है ना बहुत ही आसानी से इसमें जो है आपके वाटर भी पास हो जाते हैं। तो इसलिए जो ये मिट्टी है ये बहुत ही क्या है, उपजाऊ है, बहुत ही अच्छी होते हैं प्लांट को उगाने के लिए। तो इस वीडियो में केवल इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे इसका जो बचा हुआ हिस्सा है वो। Okay, bye, see you in the next video.